नमस्कार, मैं डॉक्टर हर्ष प्याना सुनाक्षी चिल्डन ऑस्पिटल हिसार से आज मैं एक OPD के किस्से की बात करूँगा एक मदर आई मेरे पास शी सेट की पेट में दर्द है बच्चे के मैं बहुत रोकती हूँ लेकिन बाहर का छोड़ती नहीं है कुरकुरे चिप्स खाती है पैर पकड़ने लग जाती है कि ममा दे दो, ममा दे दो तो मेरा दिल पसीज जाता है मैं उसको दे देती हूँ मुझे क्या करना चाहिए, क्या कोई तरीका है जिससे कि मैं इसे छुड़वा सकूँ देखी, मैं आपको बता दू जंक फूड कैसे आपके बच्चों को आदी बना रहा है और क्या क्या आपके बच्चे के शरीर के साथ खेल करने जा रहा है जंक फूड जिसमें कुरकुरे, चिप्स, चॉकलेट, मैगी ये सब चीजे आती है ये इस तरीके से बनाए जाते है इनके अंदर एक शुगर जो आप सिम्पल चीनी बोलते है उसकी मातरा इस तरीके से डाली जाती है कि दिमाग के अंदर एक ऐसे सेंटर को जाके इसमीलेट करती है जिसको कई है उसको जागरित करती है जिसमें बच्चे को मजा आता है यह वही center है जो चरस, अफीम और गांजा खाने के बाद जागरित होता है क्या आपने किसी नशेडी को देखा है क्या आपने कभी अपनी family में ऐसा इंसान देखा है जिसको नशे की लत लग चुकी है अगर उसे किसी दिन नशा नहीं मिलेगा तो वो वैसे ही react करेगा जैसे शायद आज आपका बच्चा कर रहा है मतलब आपके बच्चे को लत लग चुकी है और ये लत अगर मैं छोटे बच्चों को compare करूं तो ये बराबर है बढ़ों की चरस, अफीम गांजे जैसी अगर आपके बच्चे को कभी चरस, अफीम की लत लग गई तो क्या आप उससे सिरफ request करोगे या हस के बता पाओगे अपने डॉक्टर को की सर मानता ही नहीं है मैं तो बहुत कोशिश करती हूँ लेकिन अब क्या करें सारे बच्चे खा रहे है मेरा बच्चा भी खा रहा है अगर आपका बच्चा कभी-कभी खा रहा है पंदरा दिन में, एक महिने में, दो महिने में एक आदी बार खा रहा है शायद उतना नुक्सान नहीं है लेकिन अगर वो डेली खा रहा है डेली एक packet आप खोल के दे रहे हैं इवन biscuit भी मैं इस पे इंक्लूड करना चाहूँगा biscuit is same as curcure chips biscuit कोई बहुत जादा healthy नहीं है तो उसको उतना ही नुक्सान होने वाला है जैसे किसी adolescent ये adult को रोज नशा करने से होता है और बच्चा आपका बचारा मजबूर है वो नहीं रह सकता उसकी आतत विल्कुल वैसे है नशेडी जैसी जिस दिन उसे वो नहीं मिलेगा वो रोएगा उसको अंदर से दर्द होता है सच में दर्द होता है लेकिन अब हम उस level पे पहुँच चुके हैं जहां हमें उस दर्द से बाहर निकालने के लिए कुछ टाइम के लिए स्टिक्ट होना पड़ेगा हमें करना पड़ेगा बन नहीं तो ये आगे चलके आपके बच्चे के पेट में ऐसी लिटी खाने की नली के कैंसर से लेके आने वाले समय में बच्चों में डाइबटीज की बिमारी तक कर सकता है तो प्लीज अपने बच्चों को जंक फूड से बचाईए कुरकुरे चिप्स के अलावा मैं बात करूँगा अगर आपका बच्चे को रोज बाहर जाके फास्ट फूड खाने की आदत पड़ चुकी है बर्गर फ्रेंच फ्राइज ये सब चीजे सेम असर करती है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज इनसे बच्ची अपने बच्चों को बचाने की कोशिश कीजी और कहीं आप कामयाब नहीं हो पा रहे हैं हमसे कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो लिचली के नंबर पर संपर्ग कर सकते हैं शायद हम आपकी मदद कर पाएं बट इन चीजों से बच्चों को प्लीज बचाईए अगर आपका बच्चा दो तिन महीने में खा रहा है तो फिर भी मैं आलाओ करूँगा इस से जादा या रोज तो बिल्कुल भी नहीं या आपके बच्चे आपके परिवार की लोंग टर्म हेल्थ के लिए बहुत टेंजरस है धन्यवाद नमशकार